नश्का राजनामा ठीपर आपका स्वाकत हैं मैं प्रियाम आपके साथ नसीपी अजित गूट के नेता बाबा सिद्धिकी के मडर की जम्मेदारी लेने वाले शुभम शुभू लोनकर से एक्टर सल्मान खान के मामले में भी पूश्टाच हुई थी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इसी साल अप्रेल में एक्टर सल्मान खान के घर पर गोलिया चलाई गई थी इस मामले में पुलीस शुभम लोनकर को हिरासत में लेकर पूश्टाच कर रही थी लेकिन पुलीस को उसे छोड़ना पड़ा था क्योंकि उसके खिलाफ सबूत नहीं मिले थे शुभम अभी फरार है उसका भाई प्रवीन लोनकर पूने से गिर्फतार किया गया है पहले चानकरी आई थी कि इन दोनों ने मिलकर ही सिद्धिकी के मडर की प्लानिंग की थी लेकिन सुत्रों के मताबिक सिद्धिकी की हत्या में चार आरोपी नहीं बलकि 10 से 15 लोगों का एक ग्रूप शामिल था इधर सुमबार को यूपी के बहराईच से मुक्य आरोपी धर्मराज के गाउं के सरगंज के गंडारा से उसके चचेरे भाईयों को मुंबई पुलिस ने गिरफतार किया उन्हें 21 अक्टूबर तक पुलिस कस्टडी में भेजा गया इनके नाम अनुराग और हरिश बालकराम है हरिश पूने में कबाड की दुकान चलाता है उसने ही शीवा और धर्मराज को कुल्ला में किराय का रूम और बाइक अरेंच कराई थी दोनों को पेसे दिये थे और उनके लिए नए मॉबाइल फोन भी खरीदे थे इसी के साथ बने रहे ही राश्ट्रमा टीवी के साथ धाने बाद